लेखक अपने एक मात्र जीवन में कई सारे जीवन जी लेता है और पहुँच जाता है पात्र और चरित्र की भावनाओं में। गहराई में जाकर कुछ ऐसा रच जाता है कि कहानी और उपन्यास हमें अपनी कहानी सी लगती है। चलिए कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और आपको लेकर चलते हैं हमारे अगले सत्र की ओर, लेखक से मिलिए, जहाँ हम मिलेंगे कथाकार, कवि, उपन्यासकार और सामाजिक उद्यमी श्री Santosh Choubey जी से।
नमस्कार। रविन्द्रनाथ टैगोर विश्वविद्यालय द्वारा आयोजित Vishwarang 2020 के इस सत्र लेखक से मिलिए में आपका स्वागत है। आज के इस सत्र में हम जिनसे बातचीत करेंगे वो हमारे समय के बहुत ही सम्मानित लेखक आदरणीय Santosh Choubey जी हमारे साथ हैं।
नमस्कार।
आपका बहुत बहुत स्वागत है सर। मित्रों, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि Vishwarang का ये स्वप्न आदरणीय Santosh Choubey जी ने देखा, उसे पूरा कर रहे हैं वो। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आज जो Santosh Choubey हमारे साथ हैं वो लेखक Santosh Choubey हैं। उनका जो सबसे पहला परिचय है वो ये कि वो एक लेखक हैं, बहुविधाई लेखक हैं, अनुवादक हैं, कविताएँ लिखते हैं, बहुत अच्छे उपन्यास लिखते हैं, आलोचना करते हैं, मतलब तमाम विधाओं में उनकी समान गति है। और ये हमारा सौभाग्य है कि वो बातचीत के लिए उन्होंने हामी भरी और उन्होंने हमें समय दिया। एक बार फिर से हम उनका स्वागत करते हैं। मित्रों, मैं बातचीत शुरू करूं उससे पहले एक बात बता दूं कि आदरणीय Santosh Choubey जी की अभी दो किताबें आई हैं जल्दी ही। ये किताब जो आप देख रहे हैं, मगर शेक्सपियर को याद रखना, यह कहानी संग्रह है और आईसेक्ट पब्लिकेशन से प्रकाशित हुआ है ये। और मित्रों, इसका बहुत ही खूबसूरत कवर जो बनाया है वो वरिष्ठ चित्रकार और प्रख्यात कथाकार आदरणीय प्रभु जोशी जी का बनाया हुआ है। आप लोग इसे देख सकते हैं, बहुत सुंदर छपाई है इसकी। और दूसरी किताब है जो अभी अभी कुछ दिन पहले ही आई है, भ्रमित आदमी के लिए एक किताब। ये ई एफ शूमाकर के किताब का अनुवाद है Santosh Choubey जी के द्वारा, गाइड फॉर परप्लेक्स्ड।
उस किताब का ये हिंदी अनुवाद है और इसके नीचे एक टैगलाइन है, कोविड के बाद की दुनिया के लिए। बहुत बहुत बधाई संतोष जी आपको।
धन्यवाद।
आ, पहला सवाल मेरा यहीं से शुरू होता है कि इस किताब में एक लाइन निष्कर्ष निकल के आता है, जैसे आपने भूमिका में भी लिखा है, सुमाकर के चिंतन में भी ये बात है, जिसे वो दांते के हवाले से भी कहीं ना कहीं पुष्ट करने की कोशिश करते हैं कि हमारे समय में जो संकट है, हमारे समय का संकट मूलतः नैतिक संकट है, वो आर्थिक संकट नहीं है। आर्थिक संकट तो हमने हल कर लिया है। बतौर लेखक आप इस वाक्य को कैसे देखते हैं, क्योंकि हिंदी, खासकर आधुनिक हिंदी कहानी या साहित्य का जो ट्रेंड रहा है वो तकरीबन गरीबी हटाओ टाइप का रहा है कि आर्थिक समानता उसके केंद्र में है, जिसके बाद सामाजिक और राजनीतिक तमाम चीज़ें हैं, लेकिन आर्थिक विषमता को ज़्यादा एड्रेस करती है। उसका लगता है कि इसी के कारण अन्य सारी विषमताएं भी हैं। आप इस लाइन को कैसे देखते हैं, क्योंकि आपने बहुत कुछ लिखा है, कहानियाँ लिखी हैं, उपन्यास लिखे हैं।
धन्यवाद अरुणेश। शूमाकर की जिस किताब का आपने ज़िक्र किया वो आ, मेरे जीवन का एक तरह की गाइडिंग किताब है और पिछले दस वर्षों से मैं उसके ऊपर बोलता रहा। क्योंकि हम कहानी पर बात कर रहे हैं तो मैं ये कहना चाहूँगा कि ये इस तरह की जो स्थापना है वो कहानी में कैसे आती है।
जी।
और अगर हम उसको देखेंगे तो हम दर्शन या इतिहास या अन्य सामाजिक स्थापनाएँ को कहानी में कैसे लाया जाए, इस पर भी थोड़ी बात कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि जैसे आपने कहा कि हमारे समय की समस्या नैतिक समस्या है, आर्थिक समस्या नहीं है, तो नौ बिंदुओं का खेल जो मेरी कहानी है उसका समापन लगभग इसी स्थापना के साथ होता है कि जिस तरह से अर्थ की तरफ देखा जा रहा है, जिस तरह से धन कमाने की प्रक्रिया की तरफ देखा जा रहा है, जिस तरह से भारत में बहुत सारे उद्योगपति या पूंजीपति धन कमाने की प्रक्रिया में लिप्त हैं, उसके समानांतर भी एक चीज़ हो सकती है जो नैतिक भी हो और फिर भी उससे धन पैदा कमाया जा सके और संतोष और आनंद प्राप्त किया जा सके। तो मेरी कहानियों में मैं कोशिश करता हूँ कि एक संतोष, आनंद और सुकून की प्राप्ति कहानी पढ़ने के बाद हो, एक तरह का रास्ता दिखे, और वो रास्ता तभी दिख सकता है जब हम ये आपाधापी भरी दुनिया से, जब हम अंधाधुंध कमाई करने की प्रक्रिया से और उससे अलग हटकर नैतिक समस्याओं पर बात करें, आनंद और संतोष की तरफ लौटें और वहाँ से कैसे साहित्य एक आश्रय की तरह दिख सकता है उस पर आएँ। कल ही एक पत्रिका में एक पाठक का पत्र मैंने पढ़ा जिसमें उन्होंने लिखा कि नौ बिंदुओं का खेल पढ़ने के बाद मुझे बहुत सुकून महसूस हुआ। तो ये सुकून जो शब्द है वो पाठक की प्रतिक्रिया है और मुझे लगता है कि ये बहुत अच्छी प्रतिक्रिया है।
क्या इसीलिए आप जो है अपने लेखन में या वक्तव्यों में लगातार आदर्श की वकालत करते हैं कि आदर्श अगर आपके लेखन में रहेगा तभी आप जो है इस नैतिक समस्या से मुक्त हो पाएंगे?
आ, मैं एकदम ये नहीं कह रहा हूँ कि हमें हर स्थिति आदर्श मिलेगी या आदर्श ही कहानी का आदर्श हो सकता है। हालांकि प्रेमचंद ने ये कहा कि आदर्शोन्मुख यथार्थवाद कहानी की परिणति होनी चाहिए।
चाहिए, हाँ।
तो अगर आदर्शोन्मुख यथार्थवाद की तरफ हम टिके रहते हैं, उसके बीच में हमें जादुई यथार्थवाद की बात हुई और बहुत सारी और नई कहानी के प्रयोग थे, अकहानी के प्रयोग थे जिन पर अलग तरह से विचार किया गया। पर अब एक तरह की वापसी की ज़रूरत मुझे महसूस होती है और मैं मैं इस यथार्थ की बात करता हूँ जिसमें से आदर्श झलकता है। यदि आप गरीब नवाज़ के पात्रों को देखेंगे तो वो पात्र अपनी जगह पर बहुत आदर्श पात्र नहीं है, लेकिन वो यथार्थ पात्र है, पर कहानी का पूरा परिप्रेक्ष्य एक तरह से यथार्थ और आदर्श की तरफ ले जाता है। तो इस तरह से मैं मुझे लगता है कहानी में जो पात्र आता है उसकी जगह को बदले बिना भी आप आदर्श की बात कर सकते हैं और कहानी अपने आप में एक अंतर्ध्वनि ऐसी पैदा कर सकती है जो कि आदर्शवादी लगे।
इधर का आपका लेखन खास करके जैसे इस किताब में भी ये बात आई है, और जलतरंग उपन्यास हो या नौ बिंदुओं का खेल हो या सतह पर तैरती उदासी हो, दरीदा ने एक बात कही थी जो कि इस किताब में भी है, सुमाकर के भी, कि बाइनरी जो बनी हुई है, जैसे दिन और रात, पाप और पुण्य, इस तरह का, ऐसी कोई बाइनरी होती नहीं है।
हम्म। जी,
दोनों मने एक जुड़ाव होता है, एक के बिना दूसरा नहीं है। जैसे जब आप संगीत कहते हैं तो आप शोर की भी बात करते हैं,
हाँ। जी,
जलतरंग में आप संगीत और शोर को एड्रेस करते हैं, है ना।
हम्म।
यहाँ गरीब नवाज में तमाम तरह का तुच्चापन है, आदर्श भी है, दोनों चीज़ें। आप लगातार युग्मों को साथ लेकर के प्रेम और नफरत भी है, चलते हैं साथ में। तो और दूसरा ये कि लिखा भी है आपने कि भूमिका में कि दो परस्पर विरोधी ध्रुवों को माँ जो है प्रेम से साधती थी, इसीलिए जो जितनी सुंदर प्रेम कविताएं लिखी गई वो ज़्यादातर माँ पर बहुत अच्छी कविताएं लिखी गई हैं।
जी। जी।
तो आप ये जो लगातार कर रहे हैं कि दो परस्पर विरोधी चीज़ों को साधने की कोशिश प्रेम द्वारा,
हम्म हम्म।
कहानी और उपन्यास से क्या इस, कितना सारा काम कर लेंगे आप, क्योंकि आप बहुत सारी चीज़ें एक साथ डील करते हैं।
जी जी जी। ये आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा।
कहानी से आप बहुत कुछ हासिल नहीं कर सकते हैं। कहानी करते समय आ, मैं मैं ये ध्यान रखता हूँ कि साहित्य का अंतिम लक्ष्य क्या है। यदि इस सवाल से और व्यापक लक्ष्य से वापस लौटें तो मुझे लगता है कि हम अपना जीवन, और ये बहुत हमें बाद में मालूम पड़ता है कि अपने पूरे जीवन इन शब्द युग्मों के बीच में हम गुजार देते हैं। हम इन प्रतिलोम जो शब्द हैं उनके बीच में अपना जीवन गुजार देते हैं और मूल चिंता हमारी ये होनी चाहिए कि हम निर्णय क्या ले रहे हैं। तो साहित्य का मुझे लगता है ये काम है कि वो ऊपर से हस्तक्षेप करे और जो मानव की ज़्यादा उच्चतर भावनाएं हैं, जिसमें प्रेम है, करुणा है, दया है, इस तरह की चीज़ों से यदि वो हस्तक्षेप करता है, और पहले कहानियों में इस तरह की चीज़ें मिलती भी थी हमें, तो तो हम अपने जीवन का जो कन्फ्लिक्ट है उसको रिजॉल्व करने की तरफ आगे बढ़ेंगे। आप कह सकते हैं कि कहानी क्यों किसी कन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करे, कहानी कन्फ्लिक्ट को दिखाए वो भी काफ़ी है। तो हाँ, ज़रूर दिखाए, लेकिन आज के समय में मुझे लगता है कि अति आवश्यक हो गया है कि कहानी एक दिशा हमें ज़रूर प्रदान करे और उसके बरक्स और मूल्य हो सकते हैं। मॉर्बिडिटी एक बड़ा मूल्य है, बहुत कथाकार मॉर्बिडिटी के मूल्य को अपनाते हैं, कई कथाकार रुग्णता को अपना गुण मान लेते हैं, कई कथाकार घृणा को अपना गुण मान लेते हैं, कई जगहों पर प्रेम को घृणा की तरह प्रस्तुत किया जा रहा है। तो ये अपने अपनी कथात्मक शैली है। मेरी शैली ये है कि मैं चाहता हूँ कि कहानी से एक तरह का सुकून पाठक के मन में पहुँचे और उसके मन में थोड़ा प्रकाश पैदा हो। अज्ञेय ने अपनी जगह एक जगह कहा है कि कथा या साहित्य का काम क्या है, एक अंधेरा कमरा है और और साहित्यकार जो है उस पर भक्त से एक रोशनी जला सकता है। वो रोशनी जो है किस कोने को प्रकाशित करती है वो साहित्यकार के हाथ में है। तो मेरे पास जो कोने हैं या मेरे पास जो लक्ष्य है वो ये है कि इस तरह की एक भावना को उद्वेलित किया जाए या प्रकाशित किया जाए जो आपको आश्रय प्रदान करती हो, सुकून प्रदान करती हो और जीवन के पूरे कन्फ्लिक्ट में से कोई रास्ता निकाल सकती हो।
मैं आपसे साहित्य और विचारधारा पर भी बात करना चाहता हूँ, मैं उस पर आऊँगा, लेकिन उससे पहले एक सवाल है, थोड़ा हटके है।
जी।
जितना मैंने आपको पढ़ा है कहानी और उपन्यास में खास करके, अगर फादर विलियम के प्रसंग को छोड़ दिया जाए तो दैहिक संबंधों को दिखाता आपके यहाँ वैसा कोई प्रसंग उतना ओपन नहीं है जबकि रोमांस आपके यहाँ बराबर बना हुआ है।
जी। जी।
चाहे ये वाली कहानी अभी जो आई सता पर तैरती उदासी या रेस्तरा में दोपहर, मतलब वो बीच प्रेम में गांधी है ना, एक तो आपके यहाँ बीच में कोई रहता है, दूसरा वो एक रोमांस मने जो है एक किशोरवय टाइप का रोमांस जिसे हम लोग रोमान समझते हैं प्रेम का, वो स्वरूप आपके यहाँ दिखता है।
जी जी। <laughs> जी जी। जी जी जी।
कोई खास वजह?
नहीं, ऐसी कोई ख़ास वजह <laughs> है ऐसा मैं नहीं मानता हूँ। मेरे यहाँ असल में तो कई लोग मुझे मानते हैं प्रेम कहानियों का लेखक मानते हैं, और आपका ये ऑब्जर्वेशन थोड़ा उससे अलग है। आ, अगर आप हल्के रंग की कमीज़ से शुरू करेंगे तो हल्के रंग की कमीज़ भी एक प्रेम कथा है।
हाँ प्रेम कथा है हाँ।
आ, निश्चित ही बीच प्रेम में गांधी एक प्रेम कथा है, सतह पर तैरती उदासी एक प्रेम कथा है।
गांधी
उपन्यास में जो रति और नीति का जो प्रसंग है, तो रति और नीति का प्रसंग भी एक तरह से उस तरह का है।
रति और नीति का जो प्रसंग है जी इसमें भी है, जलतरंग में भी।
पर मैं ये कहना चाहता हूँ कि आज के समय में जब इंटरनेट का ज़माना है, अगर आपको दैहिक प्रसंगों में जाना है तो आप इंटरनेट के माध्यम से कुछ भी देख सकते हैं और उसके लिए कहानी में आने की आपको ज़रूरत नहीं है।
जी।
कहानी बहुत डेलिकेटली शरीर को डील करती है और इंगित से ही काम चल जाता है। तो आ, मुझे लगता है कि बीच प्रेम में गांधी में जो आ, पति का एक तरह से आकांक्षा है और पत्नी की एक तरह से ऊब है, ये दोनों चीज़ें, बल्कि उसका ये कहना है कि वो श्रम दिन भर करने के कारण थकान में चली जाती, तो वो दो चीज़ें हैं।
जी। आकांक्षा है वो है। वहाँ भी दो विरोधी चीज़ आप सामने कोशिश में
या सतह पर तैरती उदासी में शरीर दिखता है लेकिन वो उस तरह से नहीं दिखता जैसे कि कई युवा कहानीकारों में।
उदासी में शरीर नहीं दिखता जी। वही वो वर्णन मतलब है कि जैसे अब दर्शन पूरा हो गया उसमें एक वाक्य है।
तो तो वर्णनात्मकता की ज़रूरत नहीं है, इंगित ही अपने आप में काफ़ी इरोटिक भी हो सकता है, इंगित अपने आप में पर्याप्त और परिपूर्ण भी हो सकता है। और हमें पॉर्न के इस ज़माने में बहुत ज़्यादा दैहिक विवरण की ज़रूरत नहीं है।
नहीं
मुझे लगता है कि कहानी में प्रेम ज़्यादा ज़रूरी है और उसको रहना चाहिए।
ज़्यादा ज़रूरी है साहित्य में भी, जीवन में भी।
जी जी
आ, मैं उस सवाल पे आऊँ, लेकिन उससे पहले कि आपका गद्य जब हम लोग पढ़ते हैं तो उसका स्वाद अलग होता है।
जी
एक तो एक म्यूजिकल सेंस जिसे आप कहें कि सांगीतिक चीज़ उसमें रहती है, अंडरटोन रहता है।
जी जी हाँ हम्म
दूसरा कि थोड़ा कविता के नज़दीक रहता है। मैं नहीं कहता कि एकदम कविता है, लेकिन कविता के नज़दीक रहता है।
जी जी जी
वो खासकर प्रकृति वगैरह का भी वर्णन जब आप करते हैं तो थोड़ा एक आध टुकड़ा अगर आप पढ़ेंगे तो हम लोगों को अच्छा लगेगा कि जो है
हाँ हाँ ज़रूर, क्यों नहीं। एक एक भीतरी रिदम है और एक भीतरी संगीत है जो लगातार मेरे मन में बनी रहती है और वाक्यों के निर्वाह में भी वो काम होता है।
जी एक आंतरिक लय है उसमें।
तो मैं आपको एक या दो पैराग्राफ, ये नौ बिंदुओं के खेल से एक पैराग्राफ है। कार्तिक अपने घर के सामने बैठे हैं और विचार कर रहे हैं। शाम अब ढलने लगी थी, आसमान साफ था और उस पर तारे छिटके हुए थे। उत्तर में सबसे चमकदार ध्रुव तारा, उसी से कुछ दूर पर सप्तर्षि। आसमान उसे बचपन से फैसिनेट करता था। गर्मियों में जब वे छत पर या घर के सामने छोटे से बगीचे में पानी का छिड़काव कर बिस्तर ठंडा करने के बाद उस पर लेटते थे तो ऊपर आसमान जैसे उसे मोहित कर लेता था।
जाने कैसे कैसे विचार उसके मन में आते। वो आसमान में आकृतियाँ ढूंढता, तारों और चंद्रमा से बातचीत करता, उन्हें अपने घर बुलाता। कभी आकाश की विशालता उसमें भय और शुद्धता का भाव पैदा करती, कभी उसकी पल पल बदलती छवियाँ उसे चमत्कृत करती। वो आसमान के प्रति जिज्ञासा का भाव लेकर बड़ा हुआ था। बड़ा होने के बाद भी ये फैसिनेशन उसके मन से गया नहीं। वो अब कई तारों को पहचान सकता था, समय मिलने पर उन्हें निहारता, कभी नंगी आँखों से, कभी खुद के बनाए टेलीस्कोप से। तारों भरे आसमान की उसके जीवन में एक दार्शनिक जगह थी। तो इस तरह के पैराग्राफ्स मेरे यहाँ आते रहते हैं और वो अचानक रेस्टोरेंट में दोपहर से भी एक पैराग्राफ आपको सुनाता हूँ।
जी ज़रूर।
ये बड़ी लोकप्रिय कहानी थी। फरवरी की खूबसूरत दोपहर रेस्टोरेंट के आसपास बिखरी थी। पास की छोटी क्यारियों में गुलाब, सदाबहार और गेंदे के फूल हंस रहे थे। लॉन के पार कुछ बड़ी क्यारियों में गुलाबी, सफ़ेद और पीले रंग की बोगनबेलिया, बीच बीच में अपने ही भार से झुके हुए गहरे लाल गुड़हल और नीले रंग की अपराजिता एक रहस्यमयी सौंदर्य भरी मुस्कुराहट लिए धीमे धीमे सरसरा रहे थे। पीछे दूर रेस्टोरेंट को घेरे हुए लॉन की सरहद पर शिरीष, कचनार और पलाश जैसे खिलते हुए घोषणा कर रहे थे कि बसंत अब आने ही वाला है। तो ये कुछ एक दो पैराग्राफ थे।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। लेकिन एक चीज़ नोट करने वाली है कि जो अंश आपने पढ़े वो भी प्रकृति वर्णन के हैं।
जी। जी।
दूसरा यह है कि आपके लेखन में सुंदरता के प्रति एक आकर्षण है, मतलब सुंदर के प्रति एक लगाव है।
जी।
मेरा सवाल थोड़ा अब जहाँ मैं आना चाह रहा था वो ये है कि अभी आपने साहित्य और विचारधारा के संदर्भ पे लिखा है, शायद कथादेश में नए नई पत्रिका में आया है, नए अंक में।
जी। जी। जी।
ये तब आप लिख रहे हैं जबकि बहुत पहले कहा गया कि विचारधाराओं का अंत हो गया और तमाम चीज़ें इस तरह की घोषणाएं हुई, लेकिन हमने देखा कि नई नई विचारधाराएं भी पनपी, जैसे आतंकवाद अपने आप में एक विचारधारा, तो साहित्य में भी सुना गया कि विचारधारा का अंत हो गया और तमाम चीज़ें। ऐसे में जब स्वरूप बदल के विचारधारा आ रही है, आप साहित्य और विचारधारा के रिश्ते को फिर से कैसे देख पा रहे हैं?
हाँ, ये थोड़ा कठिन सवाल है <laughs> और आपने इसको बहुत अच्छी तरह रखा। मुझे लगता है कि विचारधारा तो साहित्य में बनी रहेगी और मैं इसे कहने में मुझे कोई संकोच नहीं कि मैं विचारधारा के माध्यम से ही साहित्य में आया था। विचारधारा एक आधार प्रदान करती थी, पर जैसा कि ईगल्टन ने कहा कि विचारधारा चीज़ों को खोलने का काम भी करती है और उन्हें बंद भी करती है।
बंद भी करती है,
तो एक सीमा के बाद आपको लगता है कि विचारधारा अब आपको मदद नहीं कर पा रही है चीज़ों को देखने में। एक सीमा के बाद लगता है कि सारी विचारधाराएं, जैसे कि जो प्रोवर्बियल हाथी का कहना है कि भाई कोई टांग देख पा रहा है, कोई सूंड देख पा रहा है, पूरे हाथी को देखना बड़ा मुश्किल है।
सूर देख पा रहा है,
तो विचारधाराओं की ये सीमा रही कि वो शुरू में तो आपको बहुत आकर्षित करती हैं, उनमें कुछ न कुछ सत्य अवश्य होता है, लेकिन जब वो यूनिवर्सल होने का दावा करने लगती हैं जब वो कहती हैं कि पूरे विश्व को समझा देंगे, उस समय आपको लगता है कि भाई विश्व का आपका अनुभव जो है वो तो अलग है और आपने जैसे विश्व को देखा वो अलग है।
समझा देंगे। अलग है जी।
आ, कहते ही हैं कबीर कि मैं कहता हूँ आँखन देखी, तू कहता कागज़ की लेखी। तो ये कागज़ की लेखी और आँखन देखी में जो फ़र्क आपको महसूस होता है, उस समय आपको विचारधारा से थोड़ा दूर जाना पड़ता है और फिर भी विचार आपके मन में बना रहता है।
जाना पड़ता है।
तो अब के समय में मुझे लगता है कि हमें नई तरह के विचारों की ज़रूरत है। और ये जो पोस्ट मॉडर्न थॉट है कि विचारधाराओं का अंत हो गया है या इतिहास का अंत हो गया है वगैरह का अंत हो गया है, अंत किसी चीज़ का नहीं हुआ है। इसको एक बार पुनः सृजित करने की ज़रूरत है। और अब जो विचारधारात्मक जुड़ाव आएगा तो मुझे जैसे कि टैगोर की अंतर्राष्ट्रीयता बहुत आकर्षित करती है, या मुझे श्री अरविंद का अतिमानव का जो सिद्धांत है बहुत आकर्षित करता है, या मुझे गांधी का जो प्रकृति के साथ समन्वय के साथ काम करने का सिद्धांत है वो आकर्षित करता है।
अतिमानव का
तो कुछ समय तक ये कन्फ्यूजन रहने के बाद मुझे लगता है ऐसा वैश्विक विचार उभरेगा जिसमें कि हम दोबारा अपना वैश्विक आधार प्राप्त कर पाएंगे और उसमें भारत की बहुत बड़ी जगह होगी।
बड़ी जगह होगी।
भारत की जो विचारधाराएं हैं, भारत के जो विचार हैं, उनसे चीज़ों को दोबारा सृजित किया जाएगा। और एक मूल बात अरुणेश जी मैं कहना चाहूँगा कि इसके पहले की जितनी विचारधाराएं जो पश्चिम की विचारधाराएं रही और जिन्होंने हमें डोमिनेट किया, वो सब प्रकृति पर विजय की बात करती थी।
हाँ जी जी।
और प्रकृति पर विजय की बात करते हुए आ, हाँ, अपने से अदर मानती हैं।
अदर मानती थी वो प्रकृति को अपना। हाँ अदर मानते हैं जी।
हमारे यहाँ से जो विचार निकलेगा उसमें प्रकृति से सब समन्वय की बात होगी।
हाँ सेल्फ है अपना,
आ, एक तरह से हम उसका हिस्सा हैं, हम उसका उसका पार्ट हैं और उसके साथ जो विकास होगा उसमें शायद एक अलग तरह की विचारधारा उभरेगी।
आत्म का हिस्सा है जी।
तो मैं रिजेक्ट नहीं करता हूँ।
अब अब मुझे समझ में आया नहीं है, अब मुझे समझ में आया कि आप बार बार स्थानीय चीज़ों को अपने उपन्यास में, कहानी में क्यों नए ढंग से खोलते हैं, चाहे इतिहास हो, चाहे भूगोल हो, चाहे परंपरा हो, जो भी है।
जी। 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 जी।
एक सवाल और जो कि साथ में ही अटका हुआ है छोटा सा, कि जब मान लिया आप लिखते हैं, ठीक, तो एक चीज़ है कि जब विचारधारा मतलब आप कह रहे हैं ना नए ढंग से, तो क्या आप ये जान रहे हैं कि दर्शन के लिए फिर से एक नए ढंग का स्पेस खुल रहा है?
हाँ,
मतलब विचारधारा से ऊपर उठ के आपको फिर दर्शन की तरफ बढ़ना पड़ रहा है।
डेफिनेटली, मतलब मैं मैं पूरी तरह से इस बात को मानता हूँ।
और इसी में एक लगा हुआ बात है कि जो यूरोपीय दर्शन की विशेषता बना, मतलब वो जाहिर सी बात है कि वो भारतीय दर्शन नहीं, जो आप भारतीयता के लिए स्पेस कर रहे हैं, तो शायद भारतीय दर्शन इसमें ज़्यादा मदद कर पाए।
हाँ। हम्म। हम्म हम्म। जी बिल्कुल। आ, असल में डेकार्टे का जो सिद्धांत है, डेकार्टे ने विज्ञान पे आधारित विकास की बात की।
हाँ। हाँ।
उन्होंने कहा कि जितना हम गणित या भौतिकी की तरह एक्यूरेसी के साथ देख पाएंगे वही सच है, उसके अलावा सच नहीं।
समझ वही सच सच नहीं
जबकि हमारे यहाँ विवरणात्मकता का बड़ा गुण था।
पड़ा
तो विवरणात्मकता जो चीज़ है वो एक कहानी अलग तरह से कहती है और गणित और भौतिकी अपनी कहानी अलग तरह से कहते हैं।
जी।
ये गणित और भौतिकी की एक्यूरेसी प्राप्त करते करते हमने इस तरह का एक सिंगल माइंडेड दर्शन निकाला है।
तो वो कर लिया।
तो मुझे लगता है कि दर्शन की दोबारा वापसी होगी, इसमें पूरे परिदृश्य पे बात होगी, प्रकृति के पूरे दृश्य पर बात होगी और उसमें गणितीय किस्म की एक्यूरेसी की तलाश के बदले आनंद पर बात होगी, अनुभव पर बात होगी, हम कैसे देख पाते हैं उस पर बात होगी और और ये लगता है कि दर्शन की वापसी डेफिनेटली होगी।
इसी बहाने आनंद पर भी बात होगी। जी, संतोष की बात होगी।
मैं इस किताब के आधार पर आलोचनात्मक अपनी पद्धति में मैंने इसके कई गुण शामिल किए हैं और जब मैं आलोचना की बात करता हूँ, असल में अज्ञेय ने लगभग इस तरह की एक बात कही थी कि हमारा लेखक अपनी प्रकृति को कितना जानता है, वो कितने फूलों के नाम ले सकता है, वो कितने पेड़ों के नाम ले सकता है, वो कितने पशु पक्षियों को जानता है।
हम लोग समझ में जी। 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 हाँ।
तो जब हम ये मानेंगे कि हमारे प्रकृति के चारों लेयर्स पर हम एग्जिस्ट करते हैं और उसके बीच में एग्जिस्ट करते हैं, तो आपकी आलोचनात्मक पद्धति भी बदलेगी और आप लेखक के भरे पूरेपन को देख पाएंगे, इसके बदले कि खाली वो मनुष्य केंद्रित बातचीत करें।
वो रामचंद्र शुक्ल ने कहा था एक बार कि बिना परिचय के प्रेम कैसा। अब आप पेड़ का नाम जानते नहीं, उससे कौन सा प्रेम करेंगे?
जी बिल्कुल।
तो ये आप सही कह रहे हैं, लेकिन <laughs> एक सवाल ये कि आप लगातार तापमान और गति की बात करते हैं अपने लेखन में, खास करके कहानी के संदर्भ में कि एक तापमान पर होना चाहिए और गति, जबकि हम समझ रहे हैं कि ये गति का ही समय है, ठीक?
जी बिल्कुल। हाँ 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 जी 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 हम्म हम्म।
तो ऐसे में गति के साथ तालमेल अपने लेखन में किस तरह से आप बिठा पाते हैं?
हाँ, मैं इसको यूँ कहूँगा कि आ, मैं संगति की बात करता हूँ, मतलब समगति की बात करता हूँ।
जी हाँ।
तो मुझे वो बात खट ये बात खटकती है कि अगर हम झाबुआ पे कहानी लिखें या बस्तर की कहानी लिखें और उसकी गति हम दिल्ली की तरह की रख दें या न्यूयॉर्क की तरह की रख दें, तो मैं संगति की यूँ बात कर रहा हूँ कि हमें ये देखना पड़ेगा कि जो हम दृश्य दिखाना चाहते हैं उसकी स्वाभाविक गति क्या है, भूगोल के हिसाब से उसकी गति होना चाहिए।
जी। यानी भूगोल के हिसाब से गति, समाज के।
ये मैं बात कहना चाहता हूँ। जब मैं गति कहता हूँ तो उसका मतलब ये नहीं कि आम सामाजिक गति क्या है, वो तो अलग अलग लेयर्स पे अलग अलग है और हमारा समाज अलग अलग लेयर्स पे एग्जिस्ट करता है।
जी जी।
तो हमें देखना पड़ेगा कि हम जब भोपाल की बात करेंगे तो भोपाल का जो स्वरूप है, भोपाल में जो एक तरह का लेड बैक एटीट्यूड है, उसकी जो गलियां हैं, उसके जो इतिहास है, उसके जो पटिए हैं और उसका जो अंडुलेशंस हैं, और भोपाल की एक सामाजिक गति है जिसमें कि बड़ा स्वाभाविक प्रेम रहता है।
जी। हाँ। ऊंचाई नीचाई भी जो है, हाँ, टोपोग्राफी है, दिखता है। हाँ।
इसके बरक्स आप कुछ और शहर देखेंगे, बम्बई एक दौड़ता हुआ शहर है, दिल्ली एक दौड़ता हुआ शहर है, और अगर आप न्यूयॉर्क में जाएंगे तो आपको बिल्कुल अलग महसूस होगा। तो एक तो मैं संगति की बात करता हूँ। कई लोगों ने जिन्होंने कि अन्य लेखकों के प्रभाव में लिखना शुरू किया, उन्होंने अपनी कहानी की गति ही इतनी बढ़ा ली कि उसके भीतर प्रवेश करना थोड़ा मुश्किल था। दूसरा जो तापक्रम की बात है, यदि आप स्वाभाविक तापक्रम पर लिखेंगे तो आपके लेखन में एक तरह का की अनुकूलता और एक प्रेम, दोबारा शब्द यूज़ करूँगा।
दोबारा जी
यदि आप आर्टिफिशियल टेम्परेचर पर जाके लिखेंगे तो उसमें एक उबाल, एक तरह का, का की रुग्णता प्रवेश करेगी। और मुझे लगता है कि जिस तापक्रम पर हैं, जैसे उदाहरण दूं, कई मित्र हैं हमारे, नवीन सागर रहे या आजकल मनोज पांडे हैं, तो तापक्रम को मेंटेन करना और जिस तापक्रम पर जाकर आप स्वाभाविक रह पाते हैं वो रखना मुझे लगता है आवश्यक है, कहानी में विशेषकर आवश्यक है, क्योंकि तब आप संप्रेषण अपना ठीक ठीक कर पाते हैं।
जी जी
नहीं तो आप ऊंचे तापक्रम से अगर करते हैं तो एक अनावश्यक किस्म की हड़बड़ी सामने वाले पाठक में पैदा करते हैं और वो तापक्रम अनावश्यक गति भी बढ़ाता है।
जी। एक छोटा सा अंतिम सवाल, वो ये है कि आप जब भी प्रकृति वगैरह का चित्रण करते हैं और बात करते हैं तो आप घर के आसपास रहते हैं, जैसे कि आश्रम वाले भी जो आपने बात की, या रास्ता में तो पास जहाँ कहीं भी मतलब बहुत आत्मीय सा वातावरण बनाते हैं, अमूमन तो घर के आसपास होते हैं ज़्यादातर उसमें, ठीक।
जी। जी। हाँ।
प्रकृति को आप मैंने किस नज़रिए से देखना चाहते हैं? क्या यहाँ से मतलब जो घरेलू संस्कार हैं या जो हमको एक पारंपरिक दृष्टि मिली हुई है, क्या उसका प्रतिनिधित्व करता है, या आपकी अपनी कुछ व्यक्तिगत रुचियां भी आ जाती हैं?
नहीं, प्रकृति को लेकर मेरा मेरा अंतर तो बहुत ज़्यादा विस्तारित है।
हाँ।
जैसे आप पहली कहानी मेरी सूर्यास्त देखेंगे जो चर्चित हुई थी, तो उसमें पूरा पचमढ़ी है, लेकिन पचमढ़ी ऐसे नहीं है कि खाली प्रकृति है, उसके साथ मनुष्य कैसे अंतर्क्रिया कर रहा है, और एक व्यापारिक मनुष्य है जिसको वो प्रकृति बिल्कुल प्रभावित नहीं कर रही है, और एक और मनुष्य है जो प्रकृति ने जिसको आच्छादित कर लिया है, कुछ इस तरह से होता है।
जी। पचमढ़ी जी।
तो मैं बहुत सारा घूमता हूँ, मतलब विश्व में भी मैंने ये पहले के लेखकों की के आधार थे कि हमें खूब सारा घूमना चाहिए, खूब सारा पढ़ना चाहिए, तभी हम अच्छा लिख पाएंगे।
आदत
तो मैं घूमने में विश्वास करता हूँ। और हाँ, घर मेरे यहाँ दोबारा आता है, बार बार आता है, और घर परिवार के सदस्य भी आते हैं, क्योंकि जो भारतीय परंपरा मेरे भीतर बैठी हुई है उसमें घर का बड़ा महत्व है और अपने परिवार का बड़ा महत्व है।
जी, बार बार आता है। जी।
अब मैंने एक बड़ा व्यापक परिवार पैदा किया है, तो मैं उस परिवार के सदस्यों को भी अपना ही मानता हूँ, तो वो भी मेरे यहाँ उतने ही मित्रतावश आते हैं।
पैदा किया जी। जी।
और इस तरह जैसे कि हमारे हमारे यहाँ भारतीय परंपरा में कथा लेखन को कहा गया है कि वो ऊर्जा का एक ऐसा फवारा जैसा है, स्रोत है, जो चारों तरफ जाता है और चारों तरफ के लोगों को आच्छादित करता है। तो मेरा कथा लेखन कुछ इस तरह का है कि मैं आ, मानता हूँ कि एक ऊर्जा का स्रोत है और सब जहाँ तक वो ऊर्जा जा पाती है वो सबको समावेशित करती है। उसके केंद्र में लेकिन घर, परिवार, मित्र ये हैं और वो मुझे बल प्रदान करते हैं।
नया क्या लिखेंगे आप इसके बाद?
आ, मेरे अभी दो उपन्यास पे काम कर रहा हूँ।
जी।
एक उपन्यास तो आ, आ, खंडवा के केंद्र में है।
खंडवा।
खंडवा में मेरा जन्म हुआ था और खंडवा और दादा दोबारा उसमें आते हैं, लेकिन वो खंडवा नहीं है, वो असल में एक ऐसी जीवन यात्रा है जिसमें संबल के रूप में खंडवा है, लेकिन वो जीवन यात्रा के बारे में है। और एक उपन्यास जो जिसको मैं अपना बड़ा प्रोजेक्ट मानता हूँ, वो चतुर्वेदी समाज के बारे में है और चतुर्वेदी समाज कैसे उभरा, चतुर्वेदी समाज का स्थान और उसके जो संघर्ष हैं, लगभग 300 वर्षों के संघर्ष हैं, 400 वर्षों के संघर्ष हैं, तो वो एक आगरा और उसके आसपास के ज्योग्राफी पर सेटल्ड उपन्यास है।
चौबे लोग स्थापना वाला।
कहानियों में जो अब तक काम किया है उससे थोड़ा उलट काम करना चाहता हूँ <laughs> और अब छोटी कहानियाँ कुछ लिखना चाहता हूँ जो कि शायद खिलंदड़ेपन से भरी हुई होंगी, शायद आ, कुछ ह्यूमर की कहानियाँ होंगी, मतलब एक तरह का डिकंस्ट्रक्शन अपनी कहानियों को करना चाहता हूँ। तो ऐसा कुछ काम है। आ, मुझे आलोचना पे भी थोड़ा और काम करना है। मेरी दूसरी किताब आलोचना की भी रेडी है, तो ये नोट्स लिए गए हैं, इन सबको मैं आगे लाऊंगा। लगता है कि अगले एक दो वर्षों में दो तीन किताबें मेरी आएंगी।
आ जाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद संतोष जी। और जैसे कि है कि खुद को कह रहे हैं कि डिकंस्ट्रक्ट करेंगे, यानी कि जैसे अपना कंफर्ट जोन इतने लंबे समय का छोड़ के छोटी कहानियों से आप नई कहानियों में आए, वैसे एक बार फिर से अपना स्टाइल और अपना जोनर चेंज करना है वाले हैं। और हमें उम्मीद है कि कुछ बहुत अच्छा हम लोगों को पढ़ने को मिलेगा। और आपने हमें समय दिया Vishwarang के सत्र को, इससे हम बहुत गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं। आपका फिर से बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
आप सबका भी बहुत।
नमस्कार।